चे बार मुख्यमंत्री नौबार बिधायक और पांच वार सांसित रह चुके पूरू मुख्यमंत्री बीरवदर सिंग को जिला कांगरस कमेटी मंडी के कारेकरतों ने भावीनी श्रधांजली अर्पित की सेरी मंच मंडी में बीरवदर सिंग के याद में आयोजिस्ट शोकशवा के तुरान कांगरस के वरिस्ट नेता कॉल सिंठाकुर और अनिली शर्मा भी मौजूद रहे और बीरवदर सिंग को उन्होंने श्रधांजली अर्पित की रामपुर विशाहर शाही प्रवार के वंशदव पूरु मुख्यंतरी भीरवदर सिंग ने हिमाचर प्रदेश के लोगों के दिलों पर पांच दश्चों से ज़्यादा समय तक शाशिन किया था आपको बता दें कि कॉंगर्स की पुरानी पीडी से नाता रखने वाले राजा साहिव ने 27 साल की उम्र में 1962 में लोगसवा चुनाब से अपने राजनित की जीवन की शुरुआत की थी उन्होंने चार वार संसतस्दस्य की रूब में शेवा की थी हालांकि लगतार नहीं साल 1967, 1970, 1980 और 2009 में वे संसत्द की स्दस्य की रूब में परदेश को अपनी सेवाईं देते रहे हैं दुख की बात है कि हिमाचर प्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री और अधियांसर बठ्थेत्र के इधायक और पूर्व कांग्रेस पार्टी के अधेख्श हो हम सबसे जुड़ा होकर केश्वर अग्वास हो गये हैं अब उनके घर में जाकर के उनके परिवार जनों को हमें शोक देख्ट किया जुसरे इन सब लोग जो है रीज मैदान में बैठे कांग्रेस होफिस में उठे रीज मैदान में भी भारतिय जन्ता पार्टी की राष्ट्र धेख्श और मंत्री वहां आये शोक देख्ट करने हम उनके पेट्रिक जो है रांपुर्ब शेहर में उनके अंतियस्ति में शामुत होएं वहां हजारों की लोग में जो है वहां उपड़ती के शिर्फ भीर भादर सिंग जी जहां डॉक्टर प्रमार को हिमाचल के जो निर्माता के रूप में जाने जाता है बीर भादर सिंग को हिमाचल प्रदेश में विकास के पुरुष के रूप में बना जाता है उन्हें हिमाचल प्रदेश के विकास में हिमाचल प्रदेश की आर्थीक्य को मजबूत करने के लिए व्ड़ैसाब इंड drinking Pradesh में किसानु की रसा सुधारने के लिए, बागवानों के लिए बहुत काम जो है लाजा साब ने किया है और विसे तोर पे इच्छे वोई च्छेत्रों में, इच्छेत्रों के विकास में उनका बहुत बड़ा युगदान रहा है वो विकास को है ठोक में करते थे प्रिचून में नहीं करते थे कॉंग्रेस पार्टी को उनके निधन से बहुत ही नुक्षान हुआ है हम इस वरसर पर आज यहां मंडी में जला में भी प्रधान सिरी प्रकाशी के विक्ताव में एक सोग सभाका आयुजिन किया है उनके जुए सद्धान्जली अप्रिट करने के लिए सब कांग्रेस्चन तठे हुए है मैं भगवान से प्रास्था करता हूं कि उनकी आत्म को स्वर्ण में सांती दे उनके परिवार जोनों को और समी कांग्रेस्चनों को इस दुख को शेहन करने की शक्ति प्रधान करें हमें भी प्रास्था करते हैं कि अगला जनम भी उनकी अच्छे घर में पैदा हो ताकि समाज की शेवा कर सकें महान नेता को याद करने के लिए मंडी वासिय सभी सेरी मंच पे कठे हुए हैं राजा वीर बत्रसिंग जी जो प्रदेश के और प्रदेश के लिए एक महान नेता के रूप में जाने जाएंगे मैं जानता हूँ जब मैं रानिती में आया उनके मंत्री मंडल में मुझे स्थान मिला बहुत कुछ सेखने का और सबसे बड़ी बात है कि जो कह दिया और कर दिया यह बात मैंनों से सीखी थी और यही कारण है कि आज एक प्रदेश जो आज हमारे जिस तरफ बड़ा है इसम में सबसे बड़ा योगदान राजबीर वद्यसी किया रहा और आज मंडी शहर को जो शरूब मैं दे पाया हूँ मैं जानता हूँ बड़ी चनौती रही बहुत से लोग उन्हें मिस्गाइड भी करते रहे पर फिर भी वो मेरी बात को मानते रहे और इतना बड़ा काम चाह करना चाहता हूँ और सची स्रद्धांजली यह होगी कि उनके बताय हुए काम की तरफ हम आगे बढ़े और जो सीखा है उसको मैं आगे ले जाओ और यही काम ना करता हूँ कि परिवार को दुख जहलने के शक्ति मिले प्रन्तु परिवार मैं समझता हूँ राजबीर ले पेटा और पत्री नहीं यह पूरा परदेश है यह पूरे परदेश के अंदर जो आगे शक्ति दे और उनके बताय हुए मार पर आगे चले यही इस सदी संद्हाजिली जो है वानिय यह मुख्यमनति जी रहे गी राजा बिजबदैसरी के कि ले कि